हेलो एवरीवन, सो आज हम पढ़ने जा रहे हैं कार्य, ऊर्जा और शक्ति का पार्ट टेन। और आज पार्ट टेन में हम क्या जानेंगे, जैसे कि हमने इससे पहले चैप्टर में शक्ति के बारे में हम पढ़ चुके हैं, तो उसी से जुड़ा हुआ एक उदाहरण 5.10 को हम देखेंगे। साथ ही साथ हम समझेंगे संघट को और संघट के प्रकार को हम यहाँ पे समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं उदाहरण 5.10 को। इसमें कहा गया है कि कोई लिफ्ट जिसका कुल द्रव्यमान, लिफ्ट के अंदर हम जानते हैं कि यात्री जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो रहते हैं। तो मान लेते हैं उस समय लिफ्ट में यात्री भी थे, तो लिफ्ट का जो कुल द्रव्यमान हो जाएगा वो लिफ्ट का द्रव्यमान प्लस यात्री का द्रव्यमान हमें दे रखा है, वो कितना है, वो है 1800 किलोग्राम। ऊपर की ओर 2 मीटर पर सेकंड की अचल चाल से गतिमान है। जो लिफ्ट है जिसका कुल द्रव्यमान हमें दे रखा है, लिफ्ट प्लस व्यक्तियों की संख्या मिला करके, वो लिफ्ट ऊपर की ओर जो है एक वेग से गतिमान है 2 मीटर पर सेकंड के। 4000 न्यूटन का घर्षण बल इसकी गति का विरोध करता है। देखिए लिफ्ट जब ऊपर की ओर चल रही होगी तो एक घर्षण बल इसकी तरफ नीचे की ओर लगेगा, जो कि कितना है, 4000 न्यूटन का घर्षण बल लगता है इसके ऊपर। लिफ्ट को मोटर द्वारा प्रदत्त न्यूनतम शक्ति का आकलन वाट व अश्व शक्ति में कीजिए। सो, हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है न्यूनतम शक्ति जो कि लिफ्ट को मोटर द्वारा प्रदत्त की जा रही है। शक्ति को हम प्रदर्शित करते हैं कैपिटल पी से, यानी हमें कैपिटल पी यहाँ पे निकालना है, वो भी हमारे यूनिट कौन से होने चाहिए, वॉट में। एक तो हमें वॉट में निकालनी है शक्ति इसकी, साथ ही साथ हमें अश्व शक्ति के मात्रक में भी यहाँ पे शक्ति को कैलकुलेट करना है। तो हम इसे कैसे करने वाले हैं, हमने जो प्रीवियस लेक्चर में जो भी फॉर्मूला डिस्कस किया है उसका यूज करते हुए हम यहाँ पे इजीली अपने शक्ति का यहाँ पे सूत्र, यहाँ पे शक्ति को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप इसे पहले खुद ट्राई कीजिए और देन हम इसको सॉल्व करते हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सो, हम जानते हैं कि शक्ति का जो मात्रक होता है वो होता है P बराबर F डॉट V, राइट। हम यहाँ पे शक्ति का पहला वाला सूत्र यहाँ पे यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे टाइम नहीं दे रखा है और ना ही हम यहाँ से वर्क निकाल सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे ये सूत्र यूज करने वाले हैं कि जो जो हमें क्वेश्चन में गिवन होता है उसके अकॉर्डिंग। तो P बराबर होता है F डॉट V। F क्या है, F है बल, कि कितना बल उस लिफ्ट पे लग रहा है, ठीक है। और V क्या है, V है वेग। हमें वेग पता है कि जो लिफ्ट है किस वेग से गति कर रही है, 2 मीटर पर सेकंड से गति कर रही है, लेकिन अभी हमें यहाँ पे बल नहीं पता कि उस लिफ्ट पर टोटल कितना बल लग रहा है। तो हमें सबसे पहले कैलकुलेट करना होगा बल, ठीक है। तो सबसे पहले पार्ट में हम यहाँ पे बल निकालते हैं, किस पर बल, लिफ्ट पर लगने वाला टोटल बल। तो हम जानते हैं जो लिफ्ट होगी उस पर एक बल कार्य करेगा और बल कितना होगा, हम जानते हैं कि एक जो लिफ्ट जब होती है तो लिफ्ट पर जो होता है उसके स्वयं के भार के द्वारा उस पर एक बल लगेगा। स्वयं के भार के द्वारा लगने वाला बल हम जानते हैं दैट इज एम जी।
और उस पर एक घर्षण बल भी कार्य कर रहा है, हमें क्वेश्चन में बताया गया है। घर्षण बल यानी कि एफ स्मॉल एफ, एफ मतलब फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन फोर्स उस पर लग रहा होता है। तो टोटल बल कितना हो जाएगा, M G plus F small F. M G क्या होगा, एम हमें दे रखा है अठारह सौ उसका वेट है, सॉरी द्रव्यमान है, और दस यहाँ पे क्या है, दस है जी की वैल्यू, और हमें घर्षण बल की वैल्यू भी गिवन है। तो यहाँ से हम इजीली इसको सॉल्व करते हुए एफ यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि आ जाएगा बाईस हजार न्यूटन। ठीक है, अब यहाँ पे हम यहाँ पे बल की वैल्यू रख देंगे और हमें वेग की वैल्यू पता है। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास यहाँ पे जो है शक्ति का मात्रा निकल कर आ जाएगा, जो कि किसमें आएगा, जो कि आ जाएगा वॉट में। शक्ति का मात्रक होता है वॉट, जिसे हम कैपिटल डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पे वॉट में इसकी जो आपकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी। हमसे साथ ही साथ अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर में भी यहाँ पे वैल्यू पूछी गई थी, तो इसमें आपको क्या करना है, इस वॉट को आपको कन्वर्ट करना है हॉर्स पावर में, अश्व शक्ति में आप इसको कन्वर्ट करेंगे। हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि एक अश्व शक्ति यानी एक एचपी बराबर होता है कितना, हाँ सेवन फोर्टी सिक्स वॉट. ठीक है, सेवन फोर्टी सिक्स वॉट इसके बराबर होता है। तो आप इजीली क्या कर सकते हैं, इसको इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। वॉट को आप कन्वर्ट करेंगे तो आपको इसे डिवाइड करना होगा सेवन फोर्टी सिक्स से, और फिर आपको क्या कर, आपका आंसर यहाँ पे निकल कर आ जाएगा that is fifty nine H P. तो इस तरह से हमने इसको सॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे। आ, ये बहुत इजी था, हमें यहाँ पे सिर्फ फॉर्मूला जो है अप्लाई करते हुए इसकी वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करनी थी। चलिए आप आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करने वाले हैं संघट की। संघट यानी कि कॉलिजन। कॉलिजन का मतलब होता है कि जब किसी भी दो द्रव्यमान पर किसी भी दो वस्तु के बीच में टक्कर होती है उसको हम कॉलिजन कहते हैं या संघट कहते हैं फिजिक्स के लैंग्वेज में। आप यहाँ पे देख सकते हैं डायग्राम में हमारे पास कोई दो द्रव्यमान की वस्तु है, एक का द्रव्यमान m1 है, दूसरे का द्रव्यमान m2 है। उसके वो क्या करती है, किसी वेग से, एक किसी प्रारंभिक वेग से एक दूसरे की तरफ आती है, टकराती है, और टकराने के बाद वो किसी जो है टकराने के बाद वो स्वयं दूसरे डायरेक्शन में क्या करती है, जिस डायरेक्शन से वो आ रही होती है उस डायरेक्शन में ही उसका उस वेग से किसी वेग से गति करती है। तो इसी को हम संघट कहते हैं। संघट का मतलब क्या हुआ, संघट का मतलब हुआ जब भी कोई किसी भी द्रव्यमान के कोई दो वस्तुएँ क्या होती है, एक दूसरे को टक्कर मारती है, उसको हम संघट कहते हैं। ठीक है, तो संघट में क्या होता है, जब भी किसी भी वस्तु का संघट होता है तो उसमें हमें याद रखना है कि हमेशा संवेग संरक्षण, जो कुल रेखीय संवेग होता है वो कांस्टेंट रहता है। रेखीय संवेग कांस्टेंट रहने का क्या मतलब हुआ, हम जानते हैं कि रेखीय संवेग क्या होता है। रेखीय संवेग होता है P बराबर F डॉट T, हम इसको जानते हैं। मान लेते हैं कि पहला जो द्रव्यमान m1 वाली वस्तु है उस पर लगने वाला जो संवेग होगा वो है F one two del T, और दूसरी जो वस्तु है उस पर लगने वाला संवेग P2 है।
गति के तृतीय नियम के अनुसार हम जानते हैं कि दो वस्तुओं पर लगने वाला जो बल होता है, वो एक दूसरे के बराबर लेकिन विपरीत दिशा में होता है। इसको अगर आप यहाँ पे पुटअप करेंगे तो आपके पास आ जाएगा कि del P plus del P two बराबर ज़ीरो होता है। इसी को आप लिख सकते हैं कि डेल पी वन बराबर हो जाएगा माइनस डेल पी टू। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर कुल रेखीय संवेग नियत रहता है। तो इजी लैंग्वेज में इसको समझें तो जब भी कोई दो वस्तुएँ एक दूसरे पे टक्कर मारती है तो जो उसका टक्कर मारने से पहले संवेग रहेगा, टक्कर मारने के पश्चात भी उसका संवेग वही रहेगा, यानी कि उसके संवेग में, उसके कुल रेखीय संवेग में कोई भी चेंज नहीं होता है। इसी को हम कहते हैं रेखीय संवेग नियत रहता है। हमें ध्यान देना है कि हम यहाँ पे संघर्ष तीन प्रकार के पढ़ने वाले हैं। उन तीनों प्रकार के संघर्ष में हमारा रेखीय संवेग हमेशा कांस्टेंट रहेगा। लेकिन हम ये जानते हैं कि जब भी कोई वस्तु गति करती है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा होती है। हमें देखेंगे उन तीनों प्रकार के संघर्ष में गतिज ऊर्जा वहाँ पर संरक्षित रह भी सकती है और नहीं भी रह सकती है। उन चीजों को हमें समझना आगे। लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं कि संघर्ष में जो कुल गतिज ऊर्जा होगी वो आवश्यक रूप से संरक्षित नहीं रहती है। जब भी किसी वस्तु का संघर्ष होगा, संघर्ष से क्या होता है? संघर्ष से वहाँ पे हीट निकलती है, संघर्ष से वहाँ पे साउंड निकल सकती है। तो ये चीजें हम जनरली अपनी डे टू डे लाइफ में देख सकते हैं कि जब भी दो वस्तुएँ टकराती है, अगर बहुत तेज से टकराहट होती है तो वहाँ पे हीट निकल सकती है और साथ ही साथ वहाँ से साउंड भी निकलते हैं जब भी किसी वस्तु की टकराहट होती है। ओके, सो अब हम बात करते हैं कि संघर्ष जो होता है वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है प्रत्यास्थ संघर्ष, अप्रत्यास्थ संघर्ष और पूर्ण अप्रत्यास्थ संघर्ष। सबसे पहले हम बात करते हैं इलास्टिक कोलिजन यानी कि प्रत्यास्थ संघर्ष की। प्रत्यास्थ संघर्ष को आप इस डायग्राम से देख सकते हैं। होता क्या है कि दो द्रव्यमान की वस्तु होती है, दो किसी द्रव्यमान की दो वस्तुएँ होगी जो आपस में टकराएगी और टकराने के पश्चात वो किस, जिस डायरेक्शन में वो आ रही होगी, जिस डायरेक्शन से वो आ रही थी उसी डायरेक्शन में टकरा, टकराने के बाद उसी डायरेक्शन में वो मूव कर जाएगी। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये वस्तु इधर से आ रही थी और ये वस्तु इधर से आ रही थी, दोनों में टकराहट हुई और दोनों ने क्या करा, उसी डायरेक्शन में वापस से उन्होंने मूव कर दिया। इसमें होता क्या है, इसमें मैंने जैसे आपको बताया कि रेखीय संवेग हमेशा कांस्टेंट रहेगा। क्या बता सकते हैं कि इनकी गतिज ऊर्जा का क्या होगा यहाँ पे? तो इनकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो भी यहाँ पे कांस्टेंट रहती है, क्योंकि क्या होता है कि जब ये, जब ये संघर्ष करने से पहले जो उनकी काइनेटिक एनर्जी होगी और जब ये टकराएँगे तो उसके बाद ये सेम काइनेटिक एनर्जी से मूव करेंगे। इसका मतलब ये होता है कि इनकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो भी यहाँ पे क्या रहती है, संरक्षित रहती है। ओके, संवेग संरक्षण का नियम भी यहाँ पे फॉलो होगा और गतिज ऊर्जा का संरक्षण का नियम भी यहाँ पे फॉलो होता है इन प्रत्यास्थ संघर्ष में। सेकेंड हम बात करते हैं पूर्ण अप्रत्यास्थ संघर्ष क्या होता है, यानी कि कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन क्या होता है। इसमें क्या होता है कि इस डायग्राम में देखिए, मान लेते हैं एक द्रव्यमान की वस्तु ये है और एक ये वाली वस्तु है। जब इन दोनों के बीच में कोलिजन होता है तो एक द्रव्यमान की वस्तु क्या होती है, दूसरे द्रव्यमान में चिपक जाती है।
और वो एक साथ मूव करने लग जाएगी। ठीक है, मतलब कोई दो वस्तु थी, जब वो एक दूसरे के साथ उनकी टक्कर हुई, टक्कर होने के पश्चात वो एक दूसरे से दूर नहीं हुई, बल्कि उन्होंने एक दूसरे के साथ चिपक करके एक साथ उन्होंने मूवमेंट करना स्टार्ट कर दिया। वो एक साथ गति करना स्टार्ट कर देते हैं, इसी को हम कहते हैं पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट। हम जानते हैं कि यहाँ पे भी रेखीय संवेग संरक्षण जो है वो संरक्षित रहेगा, लेकिन यहाँ पे गतिज ऊर्जा का क्या होगा, क्या बता सकते हैं कि यहाँ पे भी गतिज ऊर्जा सेम रहेगी? अगर आप खुद सोचें कि यहाँ पर क्या होता है, मान लेते हैं इसकी काइनेटिक एनर्जी, यहाँ पे कुछ काइनेटिक एनर्जी थी, यानी किसी वेग से ये गति कर रही थी और ये भी किसी वेग से गति कर रही थी, मान लेते हैं यू टू स्पीड से, और ये यू वन वेग से गति कर रही थी। संघर्ष के पश्चात क्योंकि ये दोनों वस्तु एक दूसरे के साथ चिपक गई है, तो इनकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है या इनका जो वेग होता है वो चेंज हो जाता है। ओके, ये किसी दूसरे वेग से गति करना स्टार्ट कर देगी। तो यहाँ पे हम ये देखेंगे कि जो इनकी गतिज ऊर्जा होती है वो अधिकतम मात्रा जो है उसके नष्ट हो जाती है, यानी कि यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी संरक्षित नहीं रहती है। ऐसा नहीं होता है कि जो काइनेटिक एनर्जी इनके पहले थी संघर्ष करने से पहले, वही काइनेटिक एनर्जी इनके बाद में रहेगी। इसका मतलब ये होगा कि इस वाले संघर्ष में इनकी गतिज ऊर्जा नष्ट हो जाती है। थर्ड टाइप का हमारे पास संघर्ष या कोलिजन होता है, उसे कहते हैं इनइलास्टिक कोलिजन या अप्रत्यास्थ संघर्ष। अप्रत्यास्थ संघर्ष क्या होता है? इस प्रकार के संघर्ष में क्या होता है कि संवेग तो संरक्षित रहेगा, लेकिन गतिज ऊर्जा का क्या होता है? लेट्स सी। इलास्टिक कोलिजन में आप इस वाली इमेज को देखिए, यहाँ पर दो वस्तुएँ क्या होगी, एक दूसरे की तरफ आ, क्या करेगी, संघर्ष करने के लिए आएगी, और जब उन दोनों के बीच में संघर्ष होगा तो वह क्या करेगी, एक ही डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देगी, लेकिन इस बार वो एक दूसरे के साथ चिपकेगी नहीं। ओके, आप देख सकते हैं एरो का निशान यहाँ पर है और यहाँ पर एरो का निशान है, यानी वो एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट करना स्टार्ट करेगी लेकिन चिपकेगी नहीं, जैसे कि इसमें हो रहा था कंप्लीटली परफेक्टली इनइलास्टिक में। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, क्या इसमें गतिज ऊर्जा भी नष्ट हो जाएगी? नहीं। इसमें जो गतिज ऊर्जा होती है क्या वो संरक्षित रहेगी? नहीं। तो जवाब यह है कि ना तो यहाँ पे गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है और ना ही गतिज ऊर्जा का पूरा भाग यहाँ पे नष्ट हो जाता है, यानी कि कुछ ना कुछ गतिज ऊर्जा उसके अंदर होगी, लेकिन वो डिफरेंट गतिज ऊर्जा से यहाँ पे कार्य करेगा। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा तीनों का डिफरेंस। अब हम जल्दी से यहाँ पर तीनों को जो हमने पढ़ा है उसको हम एक ही चार्ट में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट क्या होता है। सबसे पहले हमें ये क्लियर होना चाहिए कि इन तीनों प्रकार के संघट्ट में हमारी रेखीय संवेग संरक्षित रहता है, लेकिन चेंज कहाँ पे आता है? चेंज आती है काइनेटिक एनर्जी में। किसी में काइनेटिक एनर्जी संरक्षित रहेगी, किसी में पूर्णतः नष्ट हो जाएगी, और किसी में उसकी काइनेटिक एनर्जी का कुछ भाग जो है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाता है और कुछ भाग नष्ट हो जाता है।
अगर हम बात करें पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट की, तो यहाँ पे हमको समझ में आना चाहिए पूर्ण अप्रत्यास्थ, इसका मतलब हुआ जब उन दोनों के बीच में कोलिजन हुआ, कोलिजन होने के बाद वो एक दूसरे से चिपक गई और चिपकने के पश्चात वो एक साथ गति करना स्टार्ट करती है। इस समय इनकी जो जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो कंप्लीटली नष्ट हो जाती है। इसी को हम कहते हैं क्या, पूर्ण अप्रत्यास्थ या perfectly inelastic collision. Second collision होता है प्रत्यास्थ यानी इलास्टिक कोलिजन। इसमें क्या होता है, इसमें जब वो एक दूसरे के साथ संघर्ष करेंगे तो संघर्ष करने के पश्चात वो जो उनका जो मूवमेंट होगा, जो उनका जो उनका वेग होगा, वो दूसरी जिस डायरेक्शन से वो आ रखी होगी उसी डायरेक्शन में वो दोबारा से मूव करना स्टार्ट करती है। देखिए वो इस डायरेक्शन से आई थी, इस डायरेक्शन से वो यहीं इसी तरफ वो है मूव करना स्टार्ट करती है। यहाँ पे हम देखेंगे गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है। थर्ड टाइप का होता है अप्रत्यास्थ संघर्ष, जिसे हम कहते हैं इनइलास्टिक कोलिजन। इनइलास्टिक कोलिजन में क्या होता है, जब उन दोनों के बीच में संघर्ष होता है, संघर्ष करने के पश्चात वो एक दूसरे के साथ चिपकते नहीं है, बल्कि वो उसी एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट करना स्टार्ट करती है। इस प्रकार के संघर्ष में गति ऊर्जा का जो है संरक्षित नहीं रहती है, लेकिन कुछ भाग उसका नष्ट भी नहीं होता है, यानी ये बीच बीच वाली कंडीशन होती है। ओके, सो आज के लिए इतना ही। अब हम देखते हैं हमने क्या क्या जाना। हमने देखा कि जब भी दो या दो से अधिक वस्तुओं के बीच में टकराहट होती है उसी को हम संघर्ष या कोलिजन कहते हैं। संघर्ष की क्रिया में वस्तुएँ एक दूसरे पर बहुत कम समय के लिए बहुत अधिक बल लगाती है। हम इसको इमेजिन कर सकते हैं कि जब भी किसी वस्तु में टकराहट होगी वो बहुत कम समय के लिए होगा टकराहट, लेकिन बहुत अधिक बल वहां पे हमें महसूस होता है। उसी बल की वजह से हमें दिखाई देता है वहां पे हीट जनरेट होगी और साथ ही साथ हमें बहुत तेज वहां पे साउंड भी सुनाई देती है। कोई भी निकाय का कुल रेखा संवेग संरक्षित रहता है, परंतु निकाय की कुल गतिज ऊर्जा आवश्यक रूप से संरक्षित नहीं होती है। हमने देखा था संघट्ट में ये। हमने प्रत्यास्थ संघट्ट को समझा था कि यहाँ पे संवेग संरक्षित रहेगी और साथ ही साथ गतिज ऊर्जा भी। पूर्ण अप्रत्यास्थ संघट्ट में संवेग संरक्षित रहेगा, लेकिन वस्तुएँ आपस में चिपक जाती है, जिसकी वजह से गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती है। अप्रत्यास्थ संघट्ट में संवेग संरक्षित रहता है। आवश्यक शर्त यह है कि हमें शक्ति, संवेग संरक्षण का नियम, गति का तृतीय नियम और गतिज ऊर्जा पता होनी चाहिए। सो नेक्स्ट हम क्या देखेंगे? नेक्स्ट हम देखने वाले हैं एक विमीय संघट्ट किसे कहते हैं और साथ ही साथ हम जानेंगे इससे जुड़ा हुआ उदाहरण 5.11 को। सो तब तक के लिए थैंक यू।